चलिए स्टूडेंट्स, आज हमने लास्ट वीडियो में देखा कि किस तरीके से हम किसी भी ऑब्जेक्ट को, पिक्चर को, फोटो को या किसी भी टाइप के टाइटल को हम मूवमेंट कर सकते थे। उसके ऊपर जितने भी इफेक्ट करने थे, इफेक्ट देखने थे, हमने पिक टूल में देखे। अब इन सारे टूल्स पे हम अपनी ज़रूरत के अनुसार एक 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 चीज़ों को उपयोग करके देख सकते हैं। हम यहाँ पर जाएंगे, अब हम देखने वाले ये shape tool के साथ इन सारे टूल्स को पढ़ेंगे। और जब ये टूल्स को आप प्रैक्टिकल करेंगे ना, इस टूल, इस मेन्यू का नाम ही है shape tool. अगर हम शेप पे क्लिक करते हैं तो इसका नाम shape tool हो जाता है। अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूं, समीर टूल यहाँ पर आ जाएगा। मतलब हर एक चीज के लिए जो भी टूल इसके ऊपर यहाँ पर रहेगा, हम उसका अलग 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 यूज भी कर सकते हैं। इसका शॉर्टकट बटन वाई दी वे मैंने यहाँ क्लिक करा और मैं अपने कीबोर्ड से अगर F10 button दबाऊंगा तो जैसे F10 button दबाऊंगा ऑटोमेटिकली ये टूल हमारा सिलेक्ट हो जाएगा। यहां पर ये जो shape tool है, इसका शेप का मतलब क्या हुआ, देखो इसका यूज तो ऐसा है कि जैसा भी आप कोई चीज तैयार करेंगे, जब भी आपको साइज में किसी भी प्रकार का मॉडिफिकेशन, चेंजेस, एडिटिंग करना हो तो फिर इसका यूज करना आप सीख सकते हैं। बताता हूं कैसे करना है। अभी मेरे पास ये shape tool मैंने सिलेक्ट किया, पर मेरे पास कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, तो मैंने एक फ्री हैंड ड्राइंग करी। मैंने आपके सामने एक फ्री हैंड ड्राइंग की, ये देखो कर ली। अब ये फ्री हैंड ड्राइंग करने के बाद मैं shape tool में गया और जैसे ही मैं shape tool में जाऊंगा, आप यहां पर जाएंगे, ये देखिए यहां पर आपको जहां से आपको ये मूव करना है वहां से आप मूव कर सकते हैं, जहां से आपको इसको रोटेट करना है वहां से आप कर सकते हैं। तो किसी भी जगह से आप किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर, अगर आप ऑब्जेक्ट के ऊपर यानी किसी भी फ्री हैंड टूल से बनाई गई ड्राइंग के ऊपर अगर आप shape tool का यूज करेंगे तो अलग-अलग शेप आपके यहाँ पर जनरेट हो जाएंगे और हर एक शेप का अपना अपना एक एक उपयोग यहाँ पर आप करके देख सकते हो। ये सिर्फ आप इतना ही नहीं होता है। आपने एक चीज देखिएगा, ये मेरे पास फ्री हैंड टूल है, ये देखिए ये मेरे पास फ्री हैंड टूल है, आपका मूवमेंट हो रहा है। और इसी पर अगर मुझे ऐसा लगता है कि क्यों ना मैं इस जगह से एक कोई भी पॉइंट्स पकड़ के मैं कुछ मॉडिफाई करने चाहता हूं तो आप यहां पर जाएंगे, ऐड नोड कर दीजिए। आप जैसे ही यहां पर ऐड नोड करेंगे आप इसे यहां से कुछ एडिटिंग कर सकते हैं। जैसा मैं यहां से चाहता था कुछ मूवमेंट करना, पर यहां तो इसका पॉइंटर है नहीं, पॉइंटर अगर है तो वो यहां है या यहां है। अगर इस बीच के पॉइंटर को अगर यहां से देख रहे हैं, इस बीच के पॉइंटर को अगर आपको डिलीट करना है तो ये डिलीट भी हो जाएगा, एकदम सीधा हो गया आपका। यहां पर भी क्लिक करके अगर आप डिलीट करना चाहते हैं, ये डिलीट नोड है, ये हो गया। परंतु किसी ने बोला मुझे यहां से मुझे इसमें मॉडिफाई करना है, तो यहां पर क्लिक करने के बाद आप इस पे जाइए, ऐड नोड कीजिए, और जैसे आपने ऐड नोड किया तो आप अब यहां से जैसे भी मॉडिफाई करना चाहेंगे कर भी सकते हैं। फिर चाहे आपको यहां से ब्रेक करना हो तो ब्रेक करेंगे तो ये यहां से ब्रेक हो गया। अब इस कॉर्नर को आप यहां पर मर्ज कर सकते हैं, इसको भी यहां पर मर्ज कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर मैंने यहां कर्सर रखा और कन्वर्ट टू लाइन कर दिया तो अब ये जो एरिया है ना, ये लाइन में आ जाएगा। अब आपका जो मूवमेंट होता था ना, जैसे यहां पर ये मूवमेंट होता था शेप वाइज, शेप नहीं होगा, इतना जो एरिया है वो लाइन में कन्वर्ट हो गया। यानी आपके लिए मैंने यहाँ एक एक पॉइंट्स को प्रैक्टिकली दिखा रहा हूं। मैं यहाँ रिवर्स डायरेक्शन कर दिया तो हमारा रिवर्स डायरेक्शन भी होगा। अगर मैंने यहाँ पर रोटेट टू कर दिया तो इतने एरिया में से आप अपनी पिक्चर को जैसे चाहोगे वैसे रोटेट करके देख सकते हैं। जैसे सांप वगैरह मरने के बाद जैसा घूमता है ना, इस तरीके से आप यहाँ पर अलग-अलग टाइप से रोटेट भी कर सकते हो। जितनी भी चीजें हम पढ़ रहे हैं, हम सबसे पहले उस टूल्स को क्लिक करते हैं। अगर अभी मैंने आपके सामने ये टूल किया तो इसकी प्रॉपर्टी बदल गई। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूं कि जी आप दो टूल्स को हमेशा यूज करो, एक तो टूल बॉक्स को ऑन करो और एक विंडोज के अंदर जो यहां पर हमारा टूल बॉक्स है उसको ऑन करो और एक प्रॉपर्टी टूल को ऑन कर लो। अगर ये दो चीज को ऑन करा तो जिस भी टूल्स के ऊपर आप क्लिक करेंगे वहां पर ये अलग-अलग ऑब्जेक्ट आपके बनते जाएंगे। देखो अभी इसकी प्रॉपर्टी देखी, अब हम देखने वाले, अगर मेरा मूड हुआ कि इसकी जो बीथ है लाइन की वो हमको मोटी करना है, यानी विथ बढ़ाना है, तो हमारी लाइन को उसको डार्क और यहां से उसका साइज जो था उसकी आउटलाइन विथ थी मैंने बढ़ा दी। अभी हम इस टूल के ऊपर ये देखिए स्मूथ, जैसे कि नाम से ही स्मूथ है, अब स्मूथ के साथ साथ आपको यहां से उसका आकार भी आपको बड़ा कर, जैसे ये यहां पर करा, ये देखिए अभी हमने आकार बहुत बड़ा कर दिया, अभी हमने सिर्फ 50% लिया। क्या होता है वो भी मैं समझाता हूं। जैसे अभी मैंने आपके सामने इस पिक्चर को ली थी, चेंजेस किया, अभी मैंने आपके सामने फिर से एक ऑब्जेक्ट लिया, वही फ्री हैंड बनाया, पर क्या करूं मेरा यहाँ हाथ सीख ठीक नहीं चल रहा था, ये मैंने मन से ऐसा बनाया। अब आपका मुड़े कि सर ये यहाँ से तो ये आपका ही ठीक है, पर यहाँ से ऐसा होना चाहिए था। तो देखिए मैं जाऊंगा स्मूथ पे और स्मूथ के ऊपर जैसे आप जाएंगे, ये देखिए यहां पर आपके सामने ये टूल आएगा, बस यहाँ क्लिक कर दीजिए, खुद ही उसको ठीक करेगा। ये देखिए अभी हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया, ये देखिए आपके सामने जब भी आपको ऑब्जेक्ट को जैसा भी करना हो वो कम नहीं हो रहा है, उसका यूज ऐसा हो रहा है ताकि आप जब भी, भी करें, जैसे कभी बार ये पेज गायब हो गया, यहाँ क्लिक करिए, ये देखिए अभी मेरे पास एक नए पेज के ऊपर मैं इसको करके दिखा देता हूँ और बेटर समझ में आएगा। मेरे पास अभी इस तरीके का पेज है, ए फोर साइज का पेज ले लिया। अभी हमने यहाँ पर जाके इसका आकार जूम कर दिया, तो जूम करने के लिए हमेशा इसका यूज करा करो। अब आपके सामने मैं कुछ अजीबो गरीब ऑब्जेक्ट बनाता हूँ, ये मैंने ले लिया। इस ऑब्जेक्ट का मैंने थोड़ी सी लाइन को विथ मोटी कर दी। अब आपके सामने अगर मैं यहां जाता हूं स्मूथ में, और स्मूथ में जैसे भी आपको यहां पर हमने कर दिया 10%, अब अगर मैं यहां पर क्लिक करूंगा तो उसको आप बारीकी से देखिए, जूम करके देखेंगे मेरे वीडियो को, तो देखिए आपके सामने ये जो राउंडेड शेप नहीं था, यहाँ पर कुछ शेप अगर अलग था उसको ठीक करेगा। जैसे वाई दी वे मैंने यहाँ से कुछ शेप में बदलाव कर दिया, ये हो गया। अब यहाँ से ठीक नहीं लग रहा है, तो ये स्मूथ टूल क्या करेगा, यहाँ जाएगा, खुद ही देखो ठीक करते जाएगा। यहाँ से कॉर्नर ठीक नहीं है, ये आ जाएगा। बस आप दबा के रखेंगे, आप ध्यान से देखिएगा, बारीकी से देखिएगा, ये हमारा एकदम प्लेन ठीक से रोटेट होते जा रहा है। ये होता हमारा स्मूथ। अब ये स्मूथ ही एक ही काम के लिए नहीं आता, यहाँ पर एक आता सीमर। सीमर क्या करेगा, जिस पॉइंटर पे आप बैठ जाएंगे देखो वहां से एक नई डिजाइन बना के ले आएगा। कुछ भी नहीं करना है, आप जैसे जैसे क्लिक करते जाएंगे ये हमारा सीमर जो टूल होता है स्मीयर जैसा हो जाएगा। आप जैसे भी आप यहाँ घुमाएंगे, अगर आप यहाँ पर गए, आपने इसको जैसे मॉडिफाई किया, किसी भी ऑब्जेक्ट को आप अपनी डिजाइन के हिसाब से रेडी कर सकते हैं। ये सब चीज आती है फैशन डिजाइनिंग में। जो लोग फैशन का काम करते हैं, कपड़ों के लिए डिजाइनिंग तैयार करते हैं, उन लोगों के लिए ये <coughs> स्मीयर टूल बहुत काम का है। यहीं पर आ गया ट्विल। जैसे किसी ने बोला सर यहां से कुछ पॉइंटर बनाओ, ये आ गया। यहाँ पर आप जाएंगे, ये आ गया। यहाँ पर आप जाएंगे, ये आ गया। इस जगह पे बैठ के डिजाइन बनाएंगे या इस जगह पे बैठ के डिजाइन बनाएंगे, ये आ जाएगा। आप हर एक समय पे एक डिफरेंट डिफरेंट से डिजाइनिंग ये ट्विर्ल से तैयार कर सकते हैं। और वाई दी वे अगर आप यहाँ पर गए, अगर आपने केवल एक फ्री हैंड टूल से कोई चीज बनाई, अगर आपने इसकी डिजाइनिंग को और विथ बढ़ा दिया और अगर आप यहाँ पर जाएंगे ट्विर्ल पे तो यहाँ पर देखिए ये ट्विर्ल क्या काम करेगा, यहाँ पर एक डिजाइन जनरेट कर देगा और एक डिजाइनिंग यहाँ पे जनरेट हो जाएगी। खुद ही देखिए इस तरीके की डिजाइन दबा के रखना पड़ेगा माउस से जब भी, भी चीज आप करते हैं। जब भी आप कुछ बनाते हैं ये अपने आप अनटाइटल्ड फाइल हो जाती है, जिनकी जरूरत नहीं होती है आप उन्हें बंद भी कर सकते हैं। यहाँ से क्लोज कर देंगे, ये देखिए यहाँ पर आ जाएगी ये। और इसी के अंदर हम जाएंगे जब ट्विर्ल के बाद आता है अट्रैक्ट एंड रिपल। इसके लिए मैं थोड़ा सा ऑब्जेक्ट चेंज करूंगा। तो ऑब्जेक्ट चेंज करने का मतलब है कि अगर मेरे पास, अगर मैं यहाँ जाऊंगा, कुछ भी अगर मुझे बनाना है तो 100% पे रखा करो हमेशा, अदरवाइज आपका वीडियो, आपका जो पिक्चर का ये पेज का जो साइज है जूम, वो बड़-, बड़ा दिखाई देगा। आपके सामने ये मैंने एक डिजाइनिंग ड्रॉ करी, इसके ऊपर अगर मैं यहाँ से जाता हूँ, अभी मैंने ट्विर्ल करा सारे कॉलम को, इसको मेरे को डिजाइन देना है, इसको देना है, एक यहाँ पर देना है और एक यहाँ पर। ये देखिए डिजाइनिंग रेडी हो गई। हाथ से बनाते तो अच्छी नहीं लगती, अब मशीन से बना दी हमने। यहाँ पर से अट्रैक्ट एंड रिपल क्या काम करता है, देखो यहाँ पर गए, ये देखो यहाँ पर जब आप जाएंगे बारीकी से अगर कोई भी चीज को करें तो टूल को धीरे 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 यूज करेंगे। मैंने आपके सामने बड़ी स्क्रीन ले ली। अब यहाँ पर क्या करेंगे आप, आप करेंगे अट्रैक्ट एंड रिपल। आपका साइज क्या रखना है, हमने 50 का कर दिया और इसका साइज कितना करना है ये भी 50 कर दिया। अब आप यहाँ पर जाइए, देखो ये लिया, ये आ गया। अगर आपको यहाँ से अंदर की तरफ जाना है तो ये आ जाएगा, इधर से यहाँ से लाना है ये आ जाएगा। मतलब आपने अगर ये डिजाइन बनाई, एक यहाँ पर बनाई, और जब हम इस डिजाइन पे क्लिक करते जाते हैं और दो डिजाइन ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाएगी। यहाँ पर गए तो ये हो जाएगी। अब देखिए ये पॉइंटर अगर मैंने यहाँ से क्लिक किया, ये देखो अब आप इस जगह पे जाएंगे ये आ गया। मतलब आप जहां कर्सर रख देंगे वहां पर एक नया, अब इतना यहां पर इस रेंज में आए तो खुद ही जोड़ देगा, इस रेंज में आ गए तो ये खुद ही जोड़ देगा। ऐसी चीजों के लिए हमारे पास ये जो आता है हम इसे बोलते हैं अट्रैक्ट एंड रेपल टूल। जो दोनों चीजें आपके सामने यहाँ आ जाएगी। अब आपको अगर ये वाला ऑप्शन था, अगर ये करेंगे तो ये दूर करेगी। देखिए दोनों में डिफरेंट समझना। यहाँ पर अगर मैंने ये क्लिक करा तो ये सबको ऐड कर रहा है, बट अगर मैंने यहाँ पर ये कर दिया तो यहाँ ऐड नहीं कर रहा है, इसको दूर दूर कर रहा है। ये देखिए यहाँ पर गए, ये आ गया।
अगर मैं यहाँ पर गया ये हो गया, इस जगह पे गया ये हो गया। इस तरीके से मैं एक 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 चीजों को यूज में ले सकता हूँ। यहाँ पर गए हम, ये देखिए अब आता है ये हमारे टूल्स को हम एक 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 चीज को करके देख रहे हैं। अभी मेरे पास आप जाएंगे, फिर मैंने आपके लिए अगेन एक नया टूल जनरेट किया। अभी यहाँ पर मैं गया, मैंने ले लिया स्मग। स्मग क्या काम करता, थोड़ा बड़ा साइज करना पड़ेगा तो ज़्यादा बेटर समझ में आएगा। ओके, ये एम एम में लिया तो एम एम में, अगर इंच में लोगे तो इंच। इससे क्या होगा, मैं जिधर जाऊंगा उधर डिजाइन बनेगी। अगर मैं बाहर के तरफ जाऊंगा तो ऐसे जाएगा और बाहर से अंदर की तरफ जाऊंगा तो एक अलग डिजाइन बनाएगा। खुद ही देख लीजिए, ये मैं बाहर से अपने माउस को अंदर ले जा रहा हूँ, ये डिजाइन आ गई, और अंदर से बाहर की तरफ आ रहा हूँ, ये डिजाइन आ गई। इन डिजाइन के साथ आपको अगर कुछ पॉइंट वाइज भी लगे तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। ये देखिए, अगर कहीं पर भी आपको इस टाइप की डिजाइनिंग देना हो, ये देखिए ये सारी चीजें अभी आपको लग रही है। और अभी मैं आपको ये सब चीज इसलिए बता रहा हूँ, हर एक टूल का उपयोग जब हम एक अच्छी कोई भी डिजाइनिंग तैयार करते हैं तो उसके लिए हमें ये छोटी-छोटी डिजाइनिंग काम आती है। हमारा स्मग ब्रश हो गया, इसी के जस्ट बाद हमारा ये है रॉगन ब्रश, और बहुत इंटरेस्टिंग काम का है, बहुत ज़रूरी भी ज़रूरी होता है। हमको जितना बड़ा साइज देना है वो दिया। अब अगर आप यहाँ पर जाएंगे, ये देखिए यहाँ पर हम जाएंगे, अभी हमने यहाँ से यहाँ तक जितना भी लेना है, अभी हमने यहाँ टेन पॉइंट कर दिया, ये आ गया। यहाँ पर हमने जाएंगे, ये देखते जाओ, अब एक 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 करके हम यहाँ पर जाएंगे। हमारी डिजाइनिंग को हमको कैसे यूज करना है, ये आ गए। जितनी मोटी पतली लाइन डिजाइन करना है, अगर आप यहाँ कर देंगे फाइव पॉइंट कर देंगे तो ये यहाँ से फाइव पॉइंट हो जाएगा। ये इस तरीके से हमें जो डिजाइन लगेगी ये बनाएंगे हमारी स्क्रीन पे हर समय। हाँ, ये लगता है कि सर ये डिजाइन का आउटलाइन तो आपने बहुत प्यारी बनी, पर इसका कलर बदलना है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, यहां पर जाएंगे वैसे हम लोग इस ऑब्जेक्ट के ऊपर, जब भी हमको इसका आउटलाइन का कलर बदलना होगा ना, तो सबसे पहले ऑब्जेक्ट पे जाना, क्लिक करिएगा। ये देखिए अभी हमारे पास बहुत बड़ा ऑब्जेक्ट है, अभी हम इसको छोटा करेंगे, कंट्रोल जेड कर दिया, वापस आएगा। कोई भी चीज, कोई भी पिक्चर आप बनाते हो तो सबसे पहले आप देखिए कहाँ कितनी बड़ी है, कितनी दूर गई है, या कंट्रोल जेड करेंगे, ये आ गया, आ गई डिजाइनिंग। अब आप इसे क्लिक करिए, बड़ा होता जाएगा। और इसकी आउटलाइन का कलर अगर मुझे बदलना है तो बस क्लिक करिए, माउस का राइट बटन दबाइए, प्रॉपर्टी में जाइए। जब प्रॉपर्टी में जाएंगे तो आउटलाइन का कलर जो देना है आपको, वो आउटलाइन का कलर यहां से डिसाइड कर सकते हैं। ये आ गया।
ओके, डिसाइड करने के बाद आपको यहाँ से जितना भी लेना है, मोटी पतली लाइन, आउटलाइन की विड्थ जितनी रखना है, आउटलाइन को डॉट डॉट में रखना है, ये आ जाएगा, ऐसे रखना है, ये आ जाएगा। अगर कॉर्नर राउंडेड करना है, ये सारी चीज़ें वन बाय वन यहाँ से आप कर भी सकते हो। ये देखिए ऐसा ये जो टूल है इसे प्रॉपर्टी टूल बोलते हैं। अगर आपको यही एडजस्ट करना है तो ऐसा रख दो, जब जरूरत होगी आपको बार बार ओपन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी ये। हाँ, बट अगर आपने क्रॉस कर दिया, क्लोज कर दिया तो फिर नहीं आएगी। यानी जब भी भी आप कोई भी चीज तैयार करते हैं तो उसकी प्रॉपर्टी टूल ऑटो ऑन हो जाती है। और हर एक चीज देखिए, अभी तो मैंने सिर्फ आपको इन टूल का उपयोग बताया, पर इस टूल के साथ ये पिक टूल का कभी भी आप यूज कर सकते हैं। और ये एक shape tool, ये shape tool जो होता है कभी भी हमें अलग-अलग समय पे अलग-अलग डिजाइनिंग, अलग-अलग चीजों के लिए उपयोग में आता है। इसी प्रकार से अभी हमने इस टूल्स को पढ़ा। इस टूल बॉक्स के अंदर एक चीज के अंदर, शेपिंग टूल के अंदर बहुत सारे टूल्स वन बाय वन हमने smooth, smear, twirl, attract and repel, smudge and roughen, in tools का यूज हमने एक रियल लाइफ में कैसे यूज करते हैं विथ प्रैक्टिकल्स के साथ बताया कि कैसे यूज करते हैं। बेसिकली इसका और अभी हम लोग जब उपयोग देखेंगे, कोई दरवाजा, स्टील, लोहे के ऊपर, लकड़ी के ऊपर, टिम्बर मतलब जिनके ऊपर दरवाजे बनते, खिड़कियां बनती, इनके ऊपर आप इससे एक से बढ़कर एक डिजाइन बना सकते हैं। क्योंकि Corel Draw एक पर्टिकुलर एक चीज के लिए नहीं है, कई सारी चीजों के लिए तैयार किया गया। तो आज के लिए इस वीडियो में हमने आपको इस टूल के बारे में हर एक चीज को, shape tool को इंडिपेंडेंटली अलग-अलग टाइप से प्रैक्टिकल करके दिखाया। और इसी चीज को जैसे जैसे हम आगे जाएंगे, जब हम आपको एक प्रैक्टिकली टास्क करके दिखाएंगे, जिससे आपको इन टूल्स का उपयोग समझ में आएगा कि किस तरीके से हमें इन टूल्स का उपयोग रियल लाइफ में करना है। तो हमारा ये जो वीडियो था ये बेसिकली shape tool के कैसे कैसे यूज करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में और कुछ नया मिलेगा और कुछ सीखने को मिलेगा। तब तक के लिए इन सारी चीजों को step by step, video by video practical करें और सीखें।